आज का टॉपिक है हमारा issue of debentures as collateral security. अब तक जो हम टॉपिक करते आ रहे थे इस चैप्टर के अंदर, वो सारे टॉपिक्स हमारे पुराने ही थे एक तरीके से। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं वो सारे टॉपिक्स हमने शेयर्स में कवर करे, लेकिन ये टॉपिक आपके लिए अब नया है और नया है तो इंपॉर्टेंट भी होगा, ठीक है। तो है क्या टॉपिक, बहुत सिंपल सा है। इसको समझने से पहले हम इस वर्ड को समझते हैं। टॉपिक को समझने से पहले ये वर्ड समझते हैं कि कोलेट्रल है क्या। कोलेट्रल का सीधा सा अगर मैं मीनिंग बताऊं आपको तो वो है एडिशनल। कोलेट्रल का मतलब क्या है? एडिशनल। देखो सपोज करो कि हम किसी बैंक के पास गए, हमने बैंक से कहा कि बैंक हमें ना दस लाख रुपए का लोन दे दो। हमने बैंक से क्या कहा कि बैंक हमें दस लाख रुपए का लोन दे दो। तो बैंक हमसे क्या करेगा, अगर हमने ये सिक्योर्ड लोन लिया होगा, दो तरीके के लोन होते हैं, सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड। सिक्योर्ड का मतलब होता है जहां पर आपको बदले में उन्हें कुछ गिरवी रखवाना पड़ेगा, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको मॉर्टगेज करना पड़ता है। और अनसिक्योर्ड लोन्स होते हैं जहां पर आपको कुछ भी गिरवी रखवाना नहीं पड़ता। तो हमने एक सिक्योर्ड लोन लिया है दस लाख रुपए का बैंक से, तो बैंक कहता है जी हमारे पास कुछ ना कुछ आपको गिरवी रखवाना पड़ेगा, कुछ ना कुछ आपको मॉर्टगेज कराना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, मैंने अपनी एक प्लांट एंड मशीनरी उनके पास गिरवी रखवा दी जिसकी कीमत थी आठ लाख रुपए, ठीक है। तो बैंक ने कहा कि ठीक है, आपने एक सिक्योरिटी तो हमें दे दी है, इसको हम सिक्योरिटी कह सकते हैं, आपने हमें एक सिक्योरिटी दे दी है, इसको हम बोल रहे हैं प्राइम सिक्योरिटी या प्राइमरी सिक्योरिटी, ठीक है। ये जो आपने हमें सिक्योरिटी दी है, ये जो आपने अपना एसेट हमारे पास मॉर्टगेज कराया, ये तो प्राइमरी सिक्योरिटी है। ऐसा भी तो हो सकता है कि कल को आपने हमारा पैसा नहीं चुकाया और जरूरी थोड़ी पूरा दस लाख ही ना चुकाया हो, हो सकता है भाई चार पांच किश्तें दे जाने के बाद बाकी का पैसा रह गया हो। तो कल को ऐसा हो सकता है कि आपने हमारा पैसा नहीं चुकाया, प्राइमरी सिक्योरिटी को बेचकर अगर मेरा पैसा पूरा नहीं हुआ तो हम कहाँ से बाकी का पैसा लेंगे। तो बैंक कई बार हमसे कहता है कि एक एडिशनल सिक्योरिटी दो। क्या कहता है बैंक हमसे? एक एडिशनल सिक्योरिटी दो। अब देखो जिन भी कंपनी के पास ये debentures होते हैं ना, debentures उनके लिए एक एसेट ही है, क्योंकि अगर आप किसी कंपनी के शेयर्स या debentures में पैसा लगाते हो तो वो इन्वेस्टमेंट होती है ना, तो इन्वेस्टमेंट एक तरीके का एसेट ही तो है। तो अगर आपको कभी भी अपनी किसी लाइबिलिटी के बदले में अपने debentures देने पड़ जाएं एज एन एडिशनल सिक्योरिटी, तो उसे बोलते हैं issue of debentures as collateral security, यानी कि सेकेंडरी सिक्योरिटी। आपने क्या किया है, प्राइमरी सिक्योरिटी तो आपने दे दी है, आपने अपने debentures भी दे दिए अपनी कंपनी के। कैसे दिए हैं वो debentures? As an एडिशनल सिक्योरिटी, यानी कि एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी आपने दी है, लेकिन क्या बैंक का अधिकार आ गया इन debentures के ऊपर? अभी तो बैंक का अधिकार इसके ऊपर भी नहीं है जब तक हम किश्तें भर रहे हैं। जिस दिन हमने डिफॉल्ट किया, जिस दिन हमने पैसा नहीं दिया, हम डिफॉल्टर हो गए, तो बैंक सबसे पहला हक जो बैंक का आएगा वो इसके पास आएगा, प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर। वो इसको बेचकर अपना पैसा पूरा कर सकती है। अगर इसको बेचकर भी उसका पैसा पूरा नहीं हुआ तो वो इन debentures पे आएगी। यानी कि ये debentures हमारी लाइबिलिटी कब बनेंगे? ये debentures हमारी लाइबिलिटी कब बनेंगे? जिस दिन हम डिफॉल्टर हो जाएँगे और पहली वाली सिक्योरिटी को पूरा करके भी बैंक का पैसा पूरा नहीं हो पा रहा है तो, ठीक है। तो जब भी कभी debentures को एज एन एडिशनल सिक्योरिटी दिया जाता है किसी भी लाइबिलिटी के बदले में, तो वो कॉन्सेप्ट क्या कहलाता है? Collateral security. ठीक है, तो वहाँ पे debentures क्या कहलाएँगे? Collateral security. ये Collateral Security का जो कॉन्सेप्ट है, जैसे एग्जामिनर्स आते हैं प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन लेने, तो वो पूछ सकते हैं आपसे। ये मत सोचना कि आपका जो वाइवा है वो सिर्फ आपके प्रोजेक्ट तक ही रिस्ट्रिक्टेड है। एग्जामिनर चाहे तो कुछ भी पूछ सकता है आपसे। आपकी तीनों बुकें आपके पास, तीनों बुक में से कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से आपका Collateral Security का जो कॉन्सेप्ट है वो इंपॉर्टेंट है, चाहे वाइवा की मैं बात करूँ, चाहे एमसीक्यू में क्वेश्चन आ जाए, और अगर प्रैक्टिकली आएगा तो वो आपका तीन नंबर में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं कि Collateral Security क्या होता है? ठीक है, अब क्वेश्चन करते हैं। एज अ Collateral Security जब हम debentures को देते हैं तो इस चीज को शो हम दो तरीके से कर सकते हैं। दो मेथड है हमारे पास जिससे हम इसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ठीक, पहला मेथड है हमारे पास रिकॉर्डिंग मेथड। रिकॉर्डिंग वर्ड हम जब भी बोलते हैं अपने अकाउंटेंसी के अंदर तो वो जर्नल से जुड़ा है, क्योंकि रिकॉर्डिंग कहाँ की जाती है? जर्नल में की जाती है। यानी कि ये ऐसा मेथड है जहाँ पर जब आप एज अ Collateral Security अपने debentures को दोगे तो आप उसकी जर्नल में एंट्री करोगे। अगर आपने रिकॉर्डिंग करी है तो आपको उस चीज को बैलेंस शीट में डिस्क्लोज भी करना होगा। तो यह है डिस्क्लोजर मेथड। डिस्क्लोजर मतलब कि आप इसको शो कर रहे हो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर। हालाँकि ये लाइबिलिटी आपकी बनी नहीं है, लेकिन आप इस लाइबिलिटी को शो कर रहे हो। तो जब आप ऐसे debentures को इशू करेंगे, अच्छा नॉर्मली जब हम debentures इशू करते हैं हम दो तरीके से करते हैं, इन कैश और अदर देन कैश। जब आप इन कैश करते हो तो आप बैंक अकाउंट डेबिट करते आए हो क्योंकि आपके पास पैसा आ रहा होता है। अदर देन कैश में आप एसेट्स को डेबिट करते हो क्योंकि बदले में आप एसेट्स ले रहे होते हो उनसे। अपने debentures अगर देते हो तो बदले में एसेट्स लेते हो। यहाँ ना तो आपके पास पैसा आ रहा है ना आपके पास कोई एसेट आ रहा है, वो तो लोन था, उस लोन की एंट्रीज तो अलग होती हैं, bank account debit to bank loan, वो तो एक अलग एंट्री हो गई। लेकिन यहाँ पे ये जो आप debentures उन्हें दे रहे हो बदले में कोई पैसा आ रहा है, कोई एसेट है, और अभी ये बात सस्पेंस में है कि आपकी ये लाइबिलिटी अराइज होगी भी या नहीं होगी। तो इसके लिए हम एक न्यू अकाउंट ओपन करते हैं, एक फिक्टिशियस एसेट है हमारा एक तरीके से ये, जिसका नाम है डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट। क्या है इसका नाम? Debenture suspense account debit to X percent debenture. Jin debentures को आप एज एन Collateral Security दोगे, आप सिर्फ उसकी एंट्री यहाँ पर करोगे, ठीक है। अगर आपको लोन की भी एंट्री करनी है तो लोन की एंट्री तो सिंपल जो आप बचपन से अपने कॉमर्स के बचपन से पढ़ते आए हो, bank account debit to bank loan, ठीक है। अच्छा, जब अब आपने एंट्री कर दी तो इसको बैलेंस शीट में भी शो करना होगा। शेयर्स आपके लिए शेयर होल्डर्स फंड का पार्ट थे, debentures आपके लिए नॉन करंट लाइबिलिटी का पार्ट है, अगर वो मोर देन वन ईयर के लिए है तो। कुछ मैच्योरिटी पीरियड मेंशन नहीं है तो हम वन ईयर से ज़्यादा के लिए मानते हैं, ठीक है। मैच्योरिटी पीरियड अगर नहीं है तो हम मोर देन वन ईयर के लिए मानेंगे, हम यही मान के चलेंगे कि लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है। लॉन्ग टर्म मतलब non current liability. Non current liability में भी वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, ये ध्यान रखो। अब ये सब चीजें, इक्विटीज एंड लाइबिलिटीज, पहली बात किसका पार्ट है? इक्विटीज एंड लाइबिलिटीज। इक्विटीज मतलब ऑनर फंड, लाइबिलिटीज मतलब बोरोड फंड। जब हम शेयर्स करते हैं तो वो इक्विटीज का पार्ट होता है, जब हम ये debentures, लोन वगैरह की बात करते हैं तो वो लाइबिलिटीज का पार्ट होता है। तो मेन हेड है इक्विटीज एंड लाइबिलिटीज, उसके अंदर भी non current liability, non current liability में भी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। तो देखो मैंने बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट बनाया क्योंकि हमें सिर्फ यही शो करना है, equities and liabilities, non current liability में लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हम यहाँ शो करेंगे। जो आप लोन लेंगे उसको हम यहाँ शो करेंगे, अगर debentures भी हैं तो हम यहीं शो करेंगे, ठीक है। बट यहाँ तो हम सिर्फ एग्जैक्ट अमाउंट लिखेंगे। डिटेल कहाँ दिखाते हैं हम? नोट्स टू अकाउंट्स में। तो नोट्स टू अकाउंट्स में नोट नंबर वन आपका जाएगा लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। सबसे पहले आप लिखोगे लोन फ्रॉम, जिस भी बैंक के थ्रू आपने लोन लिया होगा, और जो debentures आपने यहाँ इशू करे होंगे, मतलब यहाँ आपने जो जिन debentures की एंट्री करी होगी उसको आप यहाँ प्रेजेंट करोगे, यहाँ डिस्क्लोज करोगे। आपने एक हज़ार डिबेंचर दिए तो आप यहाँ लिखोगे एक हज़ार X percent debentures at the rate rupees hundred each. अगर यहाँ एक लाख है तो यहाँ भी एक लाख ही आएगा फिर, तो यहाँ पर भी लेस डिबेंचर सस्पेंस एक लाख, एक लाख ही ऐड किया, एक लाख ही माइनस किया, तो इसका इफेक्ट क्या है? निल। देखो हमने डिस्क्लोज भी कर दिया और इफेक्ट निल भी आ गया। तो यह है डिस्क्लोजर मेथड। ये सिर्फ मैंने आपको समझा दिया कि किस किस तरीके से क्या चीजें दिखाते हैं। अब ये क्वेश्चन करा रही हूं मैं साथ साथ इसी का ही, जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नंबर थर्टी इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है। Best Barcode Limited took loan of rupees five lakh from a bank giving rupees six lakh nine percent debentures as collateral security. समझ आ गया लोन कितने का और Collateral Security कितने की है? दोबारा से देखो, Best Barcode Limited took a loan of rupees five lakh, पांच लाख का लोन है, From a bank giving rupees six lakh nine percent debentures, जिसके बदले में हमने छह लाख रुपए के नाइन परसेंट debentures दिए हैं एज Collateral Security. ठीक है, pass journal entries regarding the issue of debenture. Underline करो इस लाइन को, क्योंकि दो मेथड है, एक रिकॉर्डिंग मेथड है, एक नॉन रिकॉर्डिंग मेथड है। अगर उन्होंने बोला जर्नल एंट्री करो, अगर उन्होंने बोला जर्नल एंट्री करो तो ये वाला मेथड है, नहीं बोला जर्नल एंट्री करने को तो दूसरा मेथड जो है, जो मैं आपको कराऊँगी वो उससे करना होता है फिर। ठीक है, if any show this loan in the balance sheet of the company. और आपको क्या करना है, एक तो जर्नल एंट्री करनी है और ये जो आपने लोन लिया है ना इसको बैलेंस शीट में शो करना है। ठीक है, तो सबसे पहले एंट्री करते हैं। एंट्री क्या होगी? Debenture suspense account debit to nine percent debenture account. कितने अमाउंट के हैं? सिक्स लाख रुपीस। नरेशन क्या लिखोगे? Being, uh, nine percent debentures issued as collateral security. ठीक है, कितने debentures जाएँगे? छह हजार। उसके बाद अब इसको यहाँ शो करने से पहले हम यहाँ करेंगे नोट्स टू अकाउंट्स में इसका काम। कैसे? आप यहाँ लिखोगे लोन फ्रॉम बैंक। कितने का लोन मिला आपको? पाँच लाख रुपए का। हाँ भाई, लोन कितने का मिला है? पाँच लाख रुपए का। और आपने क्या इशू करे? देखो छह लाख रुपए के डिबेंचर थे, तो debentures कितने हैं? कुछ लिखा उन्होंने कितने का एक डिबेंचर है? कितने का मानेंगे? सौ रुपए का। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिखोगे six thousand nine percent debentures at the rate rupees hundred each. आप पूरा लिखोगे, मेरे पास स्पेस नहीं है, मेरे पास स्पेस नहीं है इसलिए मैंने शॉर्ट में लिखा है। ठीक है, यहाँ पे अंदर ही लिखोगे इसे पहले सिक्स लाख, फिर उसके बाद लेस डिबेंचर सस्पेंस पूरा सिक्स लाख रुपीस। देखो क्योंकि डिबेंचर सस्पेंस भी छह लाख का है, इफेक्ट आया क्या कुछ? नील। तो यहाँ पर टोटल कितना आया और नोट्स टू अकाउंट्स का फाइव लाख, यानी कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का टोटल कितना है? फाइव लाख। तो यहाँ पर भी आप लिख दोगे फाइव लाख रुपीस। बस हो गया। क्या किया हमने रिकॉर्डिंग मेथड में? जर्नल एंट्री करी कोलेटरल की, बैलेंस शीट में सिर्फ लोन का देखो एक तरीके से अमाउंट आता है, बट हाँ क्योंकि ये डिस्क्लोजर मेथड है, क्योंकि आपने एंट्री करी थी तो आपको शो करना पड़ा, तो आपने उसको यहाँ पे इस तरीके से सेपरेटली शो किया नोट्स टू अकाउंट्स में। ठीक है, पर अभी इसका एक और मेथड भी है। देखो जो हमारा सेकेंड मेथड है, जो कि हमारा नॉन रिकॉर्डिंग मेथड है, या जिसको हम कहेंगे no disclosure in balance sheet, क्योंकि डिस्क्लोजर नहीं है, रिकॉर्डिंग नहीं है, तो that means कोई जर्नल एंट्री नहीं है।
और जब जनरल एंट्री नहीं है ना तो आप इस चीज को बैलेंस शीट में सेपरेटली शो नहीं कर सकते। तो ये वाला मेथड थोड़ा सिंपल होता है। अगर क्वेश्चन स्पेसिफाई नहीं करता कि आपको किस मेथड से करना है तो आप किसी भी मेथड से कर सकते हो, तो बेस्ट यही वाला रहता है। तो इसके लिए हम डायरेक्टली क्वेश्चन करते हैं, उसी से इस मेथड को समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है। So a company took a loan of rupees 4 lakh from Bandhan Bank Limited. एक कंपनी ने 4 लाख रुपए का लोन लिया है बंधन बैंक लिमिटेड से and issued 8% debentures of rupees 4 lakh as a collateral security, और बदले में 4 लाख रुपए के ही Collateral Security के लिए debentures दिए हैं। Explain how will the issue of debentures be dealt within the books of the company. उन्होंने कुछ स्पेसिफाई नहीं किया कि रिकॉर्डिंग करनी है या नहीं करनी है, तो हम किसी मेथड से कर सकते हैं, ठीक है। तो हम नॉन रिकॉर्डिंग मेथड से करते हैं इस क्वेश्चन को। इसको करने से पहले ऑब्वियसली हम नोट्स टू अकाउंट्स में आएँगे, जनरल एंट्री करनी नहीं है, तो सीधे आप इसके अंदर क्या करोगे, सबसे पहले नोट नंबर 1 लगाओगे आप अपना। नोट नंबर 1 आपने लिखा लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, और यहाँ लिखोगे आप सबसे पहले loan from Bandhan Bank Limited. कितने का लोन है? 4 लाख रुपए का। अब भाई मैंने दिए तो debentures भी है ना, रिकॉर्डिंग वाले मेथड में मैंने रिकॉर्ड कर लिया था, सब कुछ हमें दिख रहा था कि भाई हमने 6000 debentures, उस वाले क्वेश्चन की बात कर रही हूँ, हमने 6000 debentures दिए थे, सब कुछ दिख रहा था बैलेंस शीट के अंदर। बट यहाँ भी तो आप 4 लाख रुपए के debentures दे रहे हो, तो कहीं तो शो करोगे उसे। तो अब उसे हम यहाँ पे सेपरेटली तो शो नहीं कर सकते क्योंकि रिकॉर्डिंग नहीं हुई है, तो कैसे करें? तो इस काम को हम कैसे करेंगे, ब्रैकेट में लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिक्योर्ड बाय इशूइंग 4 लाख रुपए के debentures हैं, तो debentures कितने हुए? 4000, क्योंकि 100 रुपए का एक डिबेंचर है। तो आप ये लिखोगे secured by issuing 4000 8% debentures at the rate rupees 100 each as collateral security. भाई जो बात थी वो हमने ब्रैकेट में लिख के अपना काम पूरा कर लिया, हमने उस चीज को ब्रैकेट में लिख दिया कि ये जो आपने 4 लाख रुपए का लोन लिया है ना, इसके बदले में आपने अपनी कंपनी के 4 लाख रुपए के debentures दे रखे हैं एज अ Collateral Security, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपकी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का टोटल कितना आया, वही 4 लाख जितने का आपने लोन ले रखा है। तो ये 4 लाख अब आप कहाँ लिख दोगे, यहाँ पर। बस हो गया आपका काम खत्म। क्या डिफरेंस समझ में आया पहले वाले मेथड और दूसरे वाले मेथड में? सबसे बड़ा डिफरेंस, उसमें एंट्री होती है, इसमें एंट्री नहीं होती। जस्ट because वहाँ एंट्री होती है तो वहाँ आपने उसको नोट्स टू अकाउंट्स में सेपरेटली शो किया, हालाँकि उसका इफेक्ट कुछ नहीं पड़ा था। और इसमें क्योंकि हमने एंट्री नहीं करी तो हम सेपरेटली शो नहीं कर सकते थे, तो हमने उसी बात को ब्रैकेट में डिस्क्लोज कर दिया है, ब्रैकेट में लिख दिया है, ठीक है। तो ये आपका था कॉन्सेप्ट कौन सा, issue of debentures as collateral security.